प्रोग्राम के दोरान दी गए जानकारियों पर अमल करने का परणाम पूर्ण तरीके से व्यक्ति विशेश के अपने अधिकार और मर्जी पर निर्भर करता है इसका फिर की चैनल या उससे जुड़ी किसी भी संस्था से कोई लिना देना नहीं है अलबता अगर आपको एंकर मिल जाए तो आप उसे कूट के अपनी खुंदक निकाल सकते हैं एक लड़के की च्छाती में दर्द हुआ तो वो गाउं में अपने डॉक्टर के पास गया डॉक्टर ने उसकी च्छाती का एक्सरे किया तो पाया कि उसकी च्छाती में एक कौक्रोच है डॉक्टर ने पताया तुमारी च्छाती में एक कौक्रोच फस गया है जिसकी वजह से तुमारी च्छाती में दर्द होता है अब लड़के को ये लगने लगा कि वो कौक रोच उसकी छाती में चल रहा है ये सोच कर उसकी तवियत बिगडने लगी दिन रात बिगडने लगी और वो गंबीर हो गया ऐसे फिर उस लड़के के दोस्त उसको दिल्ली के बड़े हॉस्पीटल में दिखाने ले गए तो दिल्ली के डॉक्टर ने उसको बताया तुमारे गाउं की पुरानी मशीन में कौक रोच भसाता तुमारी चाती में नहीं हाँ वो पुरानी मशीन में कौक रोच था इसलिए एक्सरे में आ गया तुम बिल्कुल ठीक हो उस दिन तुमारी चाती में छोटी मोटी गैस फस गई होगी अगर आप भी अपने गाउं में किसी लेव या पैथोलोजी में अपनी जाच कराते हैं और कोई गंबीर समस्या निकल आती है कोई गंबीर बीमारी निकल आती है तो एक बार किसी अच्छी जगे दुवारा से जाच जरूर करवा लें बरना कहीं आपकी छाती में भी ना फस जाए ऐसा ही कोकरोज आज की सुनी सुनी में बस इतना ही कल फिर मिलेंगे अगर समय रहा तो